नमस्कार बच्चों, आज के इस एपिसोड में, इस वीडियो में हम क्या बात करने वाले हैं, हम बात करेंगे क्लास 11th Pol science की और डिटेल में हम डिस्कस करेंगे क्लास 11th Pol science की syllabus को। हालांकि जहां तक डिटेल syllabus की बात है तो वो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। क्लास 11th Pol science को लेकर के एक स्पेसिफिक वीडियो हम लेकर के आए थे और उस वीडियो में हमने डिटेल में बात की थी आपके syllabus को लेकर के कि कौन से चैप्टर है जो आपके syllabus में रहेंगे, कौन से चैप्टर है जिनको हटा दिया गया है, जो डिलीट हो गए, कौन से चैप्टर के ऊपर हमें ज़्यादा फोकस करना है, कौन से चैप्टर में से कौन सा कंसेप्ट है जो आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, कौन सा चैप्टर है जो 5 मार्कर क्वेश्चन के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, यानी कि वो सब कुछ जो आपके लिए इंपॉर्टेंट था वो सब कुछ हमने उस वीडियो में डिस्कस किया था। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो ऊपर की तरफ आई टैब यानी कि आई बटन दिया गया है, उसके ऊपर क्लिक कीजिए, वहाँ से आपको उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा। अब बात यह भी आती है कि भाई जब डिटेल में syllabus हम डिस्कस कर चुके हैं तो दोबारा से वीडियो क्यों लेकर के आए हो। इस बार कुछ ऐसा हुआ है कि जनरली जो मिड टर्म के एग्ज़ाम होते हैं वो सितंबर में हो जाते हैं। ओके, इस बार भी मोस्टली स्कूलों की बात की जाए, प्राइवेट स्कूलों की अगर बात की जाए तो उनके एग्ज़ाम, मिड टर्म के एग्ज़ाम, हाफ ईयरली एग्ज़ाम वो सितंबर में हो चुके हैं। लेकिन दिल्ली गवर्नमेंट स्कूल्स की बात की जाए तो दिल्ली गवर्नमेंट स्कूल्स के एग्ज़ाम अभी तक नहीं हुए। मिड टर्म के एग्ज़ाम या हाफ ईयरली एग्ज़ाम कह लीजिए, वो स्टार्ट होने वाले हैं टेंथ ऑफ अक्टूबर से। तो उनको syllabus को लेकर के थोड़ा सा कन्फ्यूजन चल रहा है कि मिड टर्म का जो अब एग्ज़ाम होगा उसमें से कौन से चैप्टर आ रहे हैं, क्योंकि सभी स्कूलों में syllabus थोड़ा बहुत आगे पीछे चल रहा है, मिसमैच हो रहा है। तो हम यहाँ पर पर्टिकुलरली बात करेंगे कि आपके मिड टर्म के एग्जाम में कौन से चैप्टर रहेंगे और मिड टर्म के बाद कौन से चैप्टर होने वाले हैं। ओके, हालांकि मिड टर्म के एग्जाम का मतलब ये नहीं कि ये चैप्टर अब हो गए तो that's all, ये चैप्टर भी आपके एनुअल एग्जाम में रिपीट होने हैं। ठीक, तो हम मिड टर्म के एग्जाम के ऊपर ज़्यादातर मेनली यहाँ पर फोकस करेंगे कि कौन से चैप्टर है जो आपको अभी प्रिपेयर करने हैं। तो यहाँ पे चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। तो जैसा कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, ये हमारा 2022-23 का syllabus रहेगा। क्लास 11th Pol science की हम बात करें तो इसमें आपका जो पहला चैप्टर है संविधान क्यों और कैसे, ये आपके syllabus में दिया गया। उसके बाद सेकंड चैप्टर जो आपके एनसीईआरटी की बुक में सेकंड चैप्टर वो आपके syllabus में नहीं है। उसके बाद है आपका चुनाव और प्रतिनिधित्व, ये भी आपके syllabus में, जैसे संविधान क्यों और कैसे, ये जो चैप्टर है आप क्लास नाइन्थ में भी पहले ही पढ़ चुके हैं। संविधान कैसे बना, किसने प्रिपेयर किया, संविधान सभा की क्या भूमिका थी, हमारे संविधान की प्रमुख विशेषताएं क्या क्या है, हमारे संविधान के आदर्श क्या रहे हैं, हमने कहाँ से प्रेरणा ली है, वो सारी चीज़ें जो अच्छी सी एक कहानी बनती है जो हमें जानना भी चाहिए, वो सब कुछ फर्स्ट चैप्टर में उसकी बात की गई। और जो सेकंड चैप्टर है चुनाव और प्रतिनिधित्व, ये भी इंटरेस्टिंग सा चैप्टर, अपने आसपास का चैप्टर है। इसमें बात की गई कि चुनाव अपने देश में कैसे होते हैं, ओके, और कैसे हम अपने प्रतिनिधियों को, रिप्रेजेंटेटिव को चुनते हैं, तो उन सब की बात इस चैप्टर में की गई है। उसके बाद है विधायिका। जैसे कि आप सभी को पता है कि सरकार के तीन अंग है, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका, तीन अंग होते हैं। तो इसमें विधायिका की बात की गई है। विधायिका मतलब हमारी संसद की बात की गई है कि संसद है उसकी हमें आवश्यकता क्यों है, और जो संसद है वो एक सदनीय या द्विसदनीय, जैसे हमारी अगर बात की जाए राज्य लेवल पे तो वहाँ पे विधानसभा और विधान परिषद दोनों है, एक सदनीय भी है और दो सदनीय भी है, तो ये इसका फ़ायदा क्या रहता है। हमारे यहाँ पर भी जो देश के संसद की बात की जाए तो उसमें भी राज्यसभा और लोकसभा, तो ये क्या एक सदनीय हो सकती थी? तो दो हाउस है तो दो हाउस होने के क्या फ़ायदे हैं, ये हमने डिस्कस किया। उसके बाद हमने बात की है लोकसभा और राज्यसभा की कार्य क्या है, उनकी शक्तियाँ क्या है, दोनों में अंतर क्या है, संसदीय समितियों की भी हमने बात की, संसदीय जो अधिकारी होते हैं उनकी भी हमने बात की, यानी कि ये सब कुछ हमने डिस्कस किया है विधायिका चैप्टर में, वो डिटेल में भी हम पब्लिश कर चुके हैं। उसके बाद कार्यपालिका चैप्टर है, ये भी हम डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं। तो कार्यपालिका ये दूसरा अंग होता है सरकार का, यानी कि इसमें आ जाते हैं आपके प्रधानमंत्री जी, राष्ट्रपति जी, राज्यपाल, मुख्यमंत्री, मंत्री परिषद। तो ये कैसे चुने जाते हैं, किस प्रकार की योग्यताएं चाहिए होती हैं, इनकी क्या शक्तियां होती हैं, क्या कार्य होते हैं, ये इस चैप्टर में डिटेल में डिस्कस किया गया है। तो जहां तक आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट अगर चैप्टर की बात करें मिड टर्म के लिए, तो उसमें फर्स्ट चैप्टर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। उसके बाद आपका जो कार्यपालिका चैप्टर है और विधायिका, दोनों में से जैसे विधायिका में लोकसभा और राज्यसभा, उसमें अंतर बताइए, लोकसभा की शक्तियां क्या है, इंपॉर्टेंट रहेगा, और कार्यपालिका में जो प्रधानमंत्री जी की शक्तियां और कार्य है वो इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। उसके बाद न्यायपालिका चैप्टर है, ये भी आपके मिड टर्म के एग्जाम के सिलेबस में रहेगा कि न्यायपालिका की हमें आवश्यकता क्यों है, हमारे यहाँ पे न्यायपालिका की संरचना कैसी है, किस प्रकार का स्ट्रक्चर है, न्यायिक पुनरावलोकन क्या होता है, इसकी बात की गई है, और इसको बोलते हैं जुडिशियल रिव्यू, ये क्या होता है ये हमें बताना है। इसके साथ साथ न्यायिक सक्रियता या न्यायिक अतिक्रमण, ये छोटे छोटे कंसेप्ट आ जाते हैं, ये क्या होते हैं, तो ये इस चैप्टर में मेन कंसेप्ट रहेंगे। उसके बाद संघवाद क्या है, ये चैप्टर आपको जल्द ही मिलने वाला है, अभी तक पब्लिश नहीं किया। तो संघवाद क्या है और कैसे कह सकते हैं कि भारत एक संघीय देश है, संघ कितने प्रकार के होते हैं और भारतीय संघ में किस प्रकार से शक्तियों का बंटवारा किया गया है, और सरकार का जो तीसरा लेवल है उसकी भी लिटिल बिट इसमें बात की गई है। तो ये चैप्टर भी आपके फर्स्ट टर्म में। उसके बाद स्थानीय शासन यानी कि लोकल गवर्नमेंट की बात की गई है, सत्ता के विकेंद्रीकरण की बात की गई है, तो हमें थर्ड लेवल के जो गवर्नमेंट है यानी कि तीसरा सत्र आ जाता है ये, इसकी आवश्यकता क्यों है, और भारत में जो ये तीसरा लेवल है स्थानीय शासन है, इसका विकास कैसे हुआ, तिहत्तरवां और चौहत्तरवां जो संविधान संशोधन था उसमें ऐसा क्या था जिससे ये जो तीसरा लेवल है स्थानीय सरकार है, जिसको आप पंचायती राज व्यवस्था भी कह सकते हो, कि ये मजबूत हुआ, तो ऐसा क्या था, ये सारा इस चैप्टर में डिस्कस किया गया है, यानी कि स्थानीय शासन तक। तो इसमें क्या क्या आ जाएगा आपका, संविधान क्या और क्या, क्यों और कैसे, ठीक। उसके बाद आ गया चुनाव और प्रतिनिधित्व, दो चैप्टर हो गए। उसके बाद सरकार के तीनों अंग हो गए, अलग अलग चैप्टर पांच हो गए। उसके बाद न्यायपालिका के बाद है संवाद और स्थानीय शासन, यानी कि हो गए सात चैप्टर आपके इस बुक में से। उसके बाद बी बुक अगर राजनीतिक सिद्धांत की बात करें तो इसमें पहला चैप्टर राजनीतिक सिद्धांत एक परिचय, ये आपके मिड टर्म के एग्जाम में रहेगा, यानी कि seven plus one eight chapters आपके सिलेबस में रहने वाले हैं। क्लियर, तो ये रहेंगे आपके फर्स्ट टर्म के एग्जाम में। उसके बाद उसके बाद आपको क्या करना है, कि उसमें एक और चीज़ देखिए कि आपके ये जो क्वेश्चन रहेंगे इनके साथ साथ आपके केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में रहने वाले, तो उनके ऊपर भी फोकस कीजिएगा। अगर आपने चैप्टर को समझा तो need not to worry, automatic हो जाएगा वो। लेकिन जो कार्टून का कार्य है और जो मैप वर्क का अलग से वर्क दिए गए हैं तो उन पर थोड़ा सा ज़्यादा आपको फोकस करना है, क्योंकि ये कार्टून है वो आपके Pol Science के एग्जाम में रहेंगे और ये कार्टून क्या कहता है, इसका क्या अर्थ है, तो इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आने वाले हैं, तो उनके ऊपर ज़रूर फोकस कीजिएगा आप। तो ये रहेगा आपका syllabus जो मिड टर्म के एग्जाम के लिए रहेगा। उसके बाद मिड टर्म के बाद जो चैप्टर रह जाते हैं उनकी भी बात कर लेते हैं। नाइन्थ चैप्टर आपका स्वतंत्रता, समानता, ओके, स्वतंत्रता, समानता, न्याय, अधिकार, नागरिकता, यानी कि ये बेसिक चैप्टर है। इसमें ऐसा कुछ नहीं कि बहुत डिटेल में जाने वाले चैप्टर नहीं है। हम स्वतंत्रता के बारे में पढ़ेंगे कि स्वतंत्रता क्या होती है, किस प्रकार की हो सकती है। समानता के बारे में पढ़ेंगे कि क्या, क्यों और कैसे। ऐसे न्याय क्या, क्यों और कैसे, यानी कि ये सारे क्वेश्चन हैं उनके आंसर देने की कोशिश करेंगे। राष्ट्रवाद क्या है, धर्मनिरपेक्षता क्या है। वैसे तो ये चैप्टर जो है वो पाँच मिनट में हम कंसेप्ट को समझ सकते हैं, लेकिन इसमें बहुत डीप में जा कर के बात की गई है, ठीक। तो ये जो चैप्टर के बाकी जो बी बुक के आपके राजनीतिक सिद्धांत के जो चैप्टर है वो रहेंगे आपके सेकंड टर्म में, यानी कि टोटल जो आपका syllabus है, चाहे वो ए फर्स्ट टर्म में आप कर रहे हो, सेकंड टर्म में कर रहे हो, इन टोटल चैप्टर्स में से आपका एग्जाम रहेगा जो मार्च में आपका होने वाला है। हो सकता है कि फेब एंड से स्टार्ट हो जाए, हो सकता है कि मार्च में हो जाए। तो इसमें भी आपका सेम फोकस रहना चाहिए। मैप वर्क के ऊपर आपको फोकस करना है, जो कार्टून है, वन मिनट, जो कार्टून है उसके ऊपर भी आपको फोकस करना है। तो ये रहेगा आपका syllabus. उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए थोड़ा सा हेल्पफुल रहा होगा।